हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel A K educational squad में स्वागत है। और फ्रेंड्स, हम आपको बता दें कि हमारी जो physical education की जो एक सीरीज चल रही है जिसमें 2000 क्वेश्चन है, उसका ये चौदहवां पार्ट है, ठीक है। और डेली आपको मतलब 25 यानी एक वीडियो या दो वीडियो शाम तक अवेलेबल कराई जाती हैं और वो हर वीडियो में 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। और आपको बता दें, यदि इन्हीं क्वेश्चन की यदि आप पीडीएफ पाना चाहते हैं तो इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाकर आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। और <clears throat> चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन क्या हैं। पहला क्वेश्चन है, नाडा नाडा की शुरुआत कब हुई है? तो ये 2005 में हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय हो जाएगा नई दिल्ली में। और नाडा का जो फुल फॉर्म होता है होता है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। क्या होता है? नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2005 में हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और किसने की? तो कब और किसने की है देखते हैं। अठारह सौ छियानवे में हुई है और पियरे डी कुबर्टिन ने जो है इसकी स्थापना करी है। और ये पियरे डी कुबर्टिन जो है ये कहाँ के हैं? ये फ्रांस के हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मलेरिया फैलता है तो मलेरिया फैलेगा मादा एनाफ्रीज मच्छर के काटने से, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मेरुदंड कितनी हड्डियों से मिलकर बना होता है? मेरुदंड कितनी हड्डियों से मिलकर बना होता है? तो इसमें हड्डियां जो होती हैं, जो बच्चा होता है उसमें होती हैं तैंतीस, और जो वयस्क व्यक्ति यंग मैन होता है, वयस्क व्यक्ति होता है उसमें छब्बीस होती हैं। इसका कारण ये होता है कि बच्चों में जो हड्डियों की संख्या होती है वो अधिक होती है, और बड़ा होते होते जब वो यंग हो जाता है तो उसमें जो हड्डियाँ हड्डियाँ होती हैं आपस में जुड़कर एक दो हड्डियों का मतलब एक ही रूप ले लेती हैं, दो हड्डियाँ मिलकर एक रूप ले लेती हैं, ठीक है। इसीलिए वो कुछ हड्डियाँ जो हैं आपस में जुड़ जाती हैं, इसीलिए वो गिनती में कम हो जाती हैं। <clears throat> एक क्वेश्चन आता है कि शरीर में कितनी हड्डियाँ होती हैं, तो 206। यदि आ जाए क्वेश्चन बच्चों के शरीर में कितनी हड्डियाँ हैं तो 300 से अधिक हो जाएंगी, ठीक है। इसी यही रीज़न होता है उसका मुख्य। चलिए उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। तो देख तैंतीस होती हैं बच्चों में और जो वयस्क व्यक्ति होता है उसमें छब्बीस होती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा आसन कौन सा आसन सभी योगासन के अंत में किया जाता है? तो ये शशासन और मकरासन ऐसे दो आसन हैं जो योगासन के बाद में किए जाते हैं, ठीक है। सभी यो, सभी जो योग होते हैं, योगासन होते हैं, उनके अंत में जो दो आसन है, शशासन और मकरासन, वो सबसे लास्ट में किए जाते हैं, ठीक है। अगला question, अर्जुन अवार्ड कब दिया जाता है? अर्जुन अवार्ड कब दिया जाता है? तो ये दिया जाता है उनतीस अगस्त को। और <clears throat> जो दिन हो, ये जो मेजर ध्यानचंद का जो जन्मदिन होता है, इसके अवसर पर दिया जाता है उनतीस अगस्त को, ठीक है। मेजर ध्यानचंद का आज के मतलब इसी दिन उनतीस अगस्त को जन्म हुआ था, इसीलिए इसको उनकी यादगार में कह लीजिए या उनके जन्मदिन दिन के अवसर पर इसको मतलब उनतीस अगस्त को अर्जुन अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। <clears throat> चलिए अगला देखते हैं। प्रेरणा कितने प्रकार की होती है? तो ये दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी? आंतरिक और बाह्य। आंतरिक और बाह्य हो जाएगा। प्रश्न नंबर आठ, हॉकी स्टिक का वजन होता है, तो ये इसका वजन जो हो जाएगा, जिससे हॉकी खेली जाती है उसका वजन हो जाएगा अट्ठाईस औंस। अगला question, हॉकी का जादूगर किसे कहते हैं? तो इसको मेद, इसको कहेंगे मेजर ध्यानचंद जी को, ठीक है, मे, मेजर ध्यानचंद। अगला देखते हैं, अगला question है दस नंबर question क्या कह रहा है? <clears throat> Rajiv Gandhi खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई है, ठीक है, इतना तो सही है। यानी राजीव गांधी खेल रत्न की, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब हुई है? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी, ठीक है। इसका नाम बदल कर रखा गया है, मतलब question आप समझिए, यहाँ यहाँ से आपको दो तीन question एक ही question में मिल जाएंगे। question क्या है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी, इसका नाम बदल कर रखा गया है। यानी जब ये उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे में इसकी शुरुआत हुई थी तब दूसरा नाम था, तब क्या नाम था? राजीव गांधी रत्न खेल रत्न पुरस्कार। अभी इसका नाम बदला जा चुका है, ठीक है। तो अब बदला हुआ नया नाम जो है उसको देखते हैं क्या है। तो <clears throat> Rajiv Gandhi खेल रत्न पुरस्कार की जगह पर इसका नाम बदला जा, बदला गया है, जो जो नया नाम हो जाएगा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, ठीक है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हो जाएगा नया नाम। और जो <clears throat> इसका जो परिवर्तन हुआ है, यानी जब बदला गया है, वो तारीख है, सन है 6 अगस्त 2021 को। कब बदला गया है? 6 अगस्त 2021 को। और इसमें जो धनराशि दी जाती है, ठीक है, पुरस्कार स्वरूप जो धनराशि दी जाती है, तो ये दी जाती है 25 लाख रुपए, ठीक है। रिपीट करते हैं question को, यानी इसकी जब राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है इसकी शुरुआत कब से मानी जाती है? तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में इसकी शुरुआत हुई थी। और इसका नाम जो बदला गया है वो नाम क्या हो जाएगा? राजीव गांधी खेल रत्न के नाम पर दूसरा नाम बदल कर रख दिया गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, ठीक है। और मतलब कब ये रखा गया है? तो 6 अगस्त 2021 को। और ये जब अर्जुन अवार्ड, सॉरी, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया जाता है तो इसमें 25 लाख रुपए की जो है पुरस्कार राशि दी जाती है, ठीक है। चलिए, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। <clears throat> पेशी विज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो ये गति का किया जाता है। कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। अगला question, ले, लेडी रतन टाटा कप किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है, ठीक है। और इसमें कौन पार्टिसिपेट करता है? भारतीय महिलाओं के लिए आयोजित आयोजित होने वाली ट्रॉफी है। किसके लिए? भारतीय महिलाओं के लिए आयोजित होने वाली ट्रॉफी है। इसमें केवल भारत की जो महिलाएँ हैं वही भागीदारी अपनी कर सकती हैं, ठीक है। अगला question, रक्त किस प्रकार का ऊतक है? तो रक्त हो जाएगा संयोजी ऊतक। अगला question, किस संधि को, किस संधि को 360 डिग्री में घुमाया जा सकता है? तो यानी 360 डिग्री में किस संधि को घुमाया जा सकता है या शरीर का कौन सा ऐसा जोड़ है जिसे हम 360 डिग्री में घुमा दें, ठीक है। <coughs> तो ये कंदुक खलिका संधि हो जाएगी, यानी बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। कहाँ पाई जाती है? ये कंधे में पाई जाती है, ठीक है। कहाँ पाई जाती है? कंधे में, ठीक है। <clears throat> चलिए रिपीट करते हैं इसको। किस संधि किस संधि को 360 डिग्री में घुमाया जा सकता है? तो ये कंदुक खलिका संधि हो जाएगी और इसको जो इंग्लिश में कहते हैं बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। और ये पाई कहाँ जाती है? तो ये कंधे में पाई जाती है, ठीक है। और ये जो कंधा हाथ हमारा होता है, ये हड्डी जो होती है उसमें एक कटोरी नुमा मतलब धंसा होता है अंदर में, उसी में जो हाथ होता है उसी में मतलब रखा होता है। तो इसीलिए इसको जब घुमाइए तो यहाँ कंधे पर से गोल गोल पूरा घूम जाता है, ठीक है। इसीलिए कंधे में पाई जाती है। चलिए अगला देखते हैं। <clears throat> कलाई में कौन सी संधि पाई जाती है? तो साइनोवी साइनोवियल, कौन सी? साइनोवियल संधि पाई जाती है। अगला, गर्दन तथा सिर को जोड़ने वाली संधि है तो धुराग्र संधि हो जाएगी। कौन सी? धुराग्र संधि हो जाएगी। अगला question, अंगुलियों में कौन सी संधि पाई जाती है? तो ये हिंज संधि जो है पाई जाएगी। कहाँ? अंगुलियों में। कौन सी? हिंद, हिंज संधि, ठीक है। हम्म, ठीक है। हिंज संधि जो है कहाँ पाई जाती है? अंगुलियों में। चलिए अगला देखते हैं। सेल्डन द्वारा व्यक्ति का वर्गीकरण किया गया है तो दो प्रकार से किया गया है। कौन किस कौन कौन से हैं दो प्रकार? शरीर रचना के आधार पर और स्वभाव के आधार पर। सेल्डन ने जो अपना व्यक्तित्व का वर्गीकरण करा है वो दो प्रकार से करा है। एक तो शरीर रचना के आधार पर किया है और दूसरा स्वभाव के आधार पर किया है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन। अगला है, सेल्डन द्वारा शरीर रचना के आधार पर व्यक्ति का, सॉरी, व्यक्तित्व का वर्गीकरण है। मतलब अब, अब दो थे, एक तो शरीर रचना के आधार पर और एक स्वभाव के आधार पर। तो यहाँ पे हम शरीर रचना की बात करेंगे, स्वभाव को छोड़ देंगे यहाँ पे, क्योंकि हमारे लिए महत्वपूर्ण शरीर रचना जो है तो उस, उसका महत्व ज़्यादा है। <clears throat> तो देखते हैं क्या है सेल्डन द्वारा शरीर रचना के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण। तो इन्होंने व्यक्तित्व के तीन बताए हैं, मतलब तीन तीन बताए हैं। तो कौन कौन से हैं तीन? तीन भागों में व्यक्तित्व का जो है वर्गीकरण किया है। पहला है इंडोमार्फिक, पहला है इंडोमार्फिक, तो इसमें कोमल काय यानी कोमल काया वाले व्यक्ति पाए जाते हैं। दूसरा क्या है? मीसोफार्मिक, मीसोमार्फिक, सॉरी मीसोमार्फिक हो जाएगा, इसमें सुडौल काय वाले व्यक्ति पाए जाएंगे। और एक हो जाएगा एक्टोफार्मिक, एक्टोमॉर्फिक, एक्टोमॉर्फिक ये लंबकाय हो जाएंगे, ठीक है। इसको हम रिपीट करते हैं, question रिपीट कर देते हैं एक बार। सेल्डन द्वारा शरीर रचना के आधार पर व्यक्ति का व्यक्तित्व का वर्गीकरण, तो इन्होंने तीन प्रकार से किया है। पहला है इंडोमार्फिक, दूसरा है मेसोमार्फिक, तीसरा है एक्टोमार्फिक, ठीक है। तो इंडोमार्फिक का मतलब हो जाएगा कोमल काया वाले, और मेसोमार्फिक का मतलब हो जाएगा सुडौल काया वाले, और एक्टोमार्फिक का मतलब हो जाएगा लंब, लंब काया, यानी जो लंबे दुबले पतले होते हैं वो वो लोग इसमें आ जाएंगे। और चलिए अगला देखते हैं question. इसका जो ये 20 नंबर जो question है, तो सेल्डन के व्यक्तित्व के जो वर्गीकरण किया है इस पर हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे। ये थोड़ा लंबा टॉपिक है और इंटरेस्टिंग भी रहेगा और महत्वपूर्ण भी आपके लिए रहेगा परीक्षा के लिए, इसलिए इस पर हम एक वीडियो अलग से बनाएंगे, ठीक है। चलिए 21 नंबर question देखते हैं। टेनिस की गेंद का भार तथा रंग होता है, तो इसका भार हो जाएगा छप्पन पॉइंट सात से अट्ठावन पॉइंट पाँच तक, ठीक है। छप्पन पॉइंट सात से अट्ठावन पॉइंट पॉइंट पाँच ग्राम हो जाएगा, ठीक है। और इसके रंग की बात करें तो इसकी जो बॉल होती है उसका रंग पीला या सफ़ेद, दो में से एक भी कोई भी हो सकता है, पीला या सफ़ेद, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खेल, इसको आप कायदे से समझना question में, एक question में बहुत मतलब कई सारे question का आंसर छिपा है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खेल जनवरी 2019 से पहले 70 मिनट का समय था, यानी जो हमारी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी है उसका जो खेल का जो समय है 2019 से पहले कितना था? 70 मिनट था, ठीक। अब कितना है, यानी 2019 के बाद अब कितना है? सन 2019 के पहले 70 मिनट था, अब इस समय कितना है? तो इस समय हमारा हो जाएगा 60 मिनट। कितना हो जाएगा? 60 मिनट हो जाएगा। और 2019 से पहले कितना था? 70 मिनट था, ठीक है। चलिए, और इसको देख लेते हैं थोड़ा, ये यहाँ पे है, इसको देखते हैं, इसको समझते हैं। साठ मिनट है तो किस तरह तरीके से है, देखिए इसमें चार क्वार्टर होते हैं। कितने होते हैं? चार क्वार्टर होते हैं। पहला क्वार्टर होगा, फिर उसके बाद दो मिनट का रेस्ट हो जाएगा, ठीक है, दो मिनट का रेस्ट हो जाएगा। फिर दूसरा क्वार्टर होगा, फिर उसके बाद पाँच मिनट का रेस्ट होगा, ठीक है, कितने? पाँच मिनट का रेस्ट हो जाएगा। फिर तीसरा क्वार्टर होगा, फिर उस तीसरे क्वार्टर के बाद दो मिनट का ये रेस्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर लास्ट में, फिर उसके बाद ये लास्ट चौथा क्वार्टर बचेगा, वो फाइनल हो जाएगा, ठीक है, यानी पूरा गेम हो जाएगा इसमें। तो इसलिए पंद्रह मिनट इधर हो जाएंगे, पहले क्वार्टर में पंद्रह मिनट, ये वाले पंद्रह, पंद्रह ये वाले, पंद्रह ये वाले, पंद्रह ये वाले, ठीक है। तो इस तरीके से ये पंद्रह छक्कू साठ, साठ मिनट आपके खेल के हो जाएंगे। यदि रेस्ट टाइम देखा जाए तो रेस्ट हो जाएगा दो दो चार और पाँच नौ, नौ मिनट का रेस्ट हो जाएगा, यानी टोटल कितना समय हो जाएगा, साठ हो जाएगा। और यदि वो जो रेस्ट होगा उसको मिलाकर देखें तो ये हो जाएगा सिक्सटी नाइन, उनहत्तर, ठीक है, सिक्सटी नाइन हो जाएगा। लेकिन हमको मतलब किससे है, हमको सिर्फ साठ से मतलब है, जो टाइम है हमारा साठ है, साठ मिनट। चलिए अगला देखते हैं। <clears throat> एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ में कुल बाधाएं कितनी होती हैं? तो ये कुल बाधाएं दस होती हैं, ठीक है। और ये बाधाएं जो हैं एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ जो है पुरुष बाधा दौड़ हो या महिला बाधा दौड़ हो, दोनों में बराबर बराबर होती हैं। दस पुरुष में होंगी तो दस ही महिला में होंगी, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन। पेशियों के प्रकार हैं, तो पेशी तीन प्रकार की होती हैं, कौन कौन सी? ऐच्छिक पेशी, अनैच्छिक पेशी और हृदय पेशी, ठीक है। कौन कौन सी हैं? ऐच्छिक, अनैच्छिक और हृदय पेशी। अगला देखते हैं क्वेश्चन। मानव शरीर के कितने प्रतिशत भाग में मांसपेशियां पाई जाती हैं? क्वेश्चन ध्यान से देखना इसको, इसमें एक क्वेश्चन में दो तीन क्वेश्चन छुपे हैं, प्रश्न के उत्तर छुपे हैं, ठीक है। मानव शरीर के कितने प्रतिशत भाग में मांसपेशियां पाई जाती हैं? तो ये जो मानव का शरीर होता है उसका चालीस प्रतिशत जो कवर करे होती हैं मांसपेशियां कवर करे होती हैं शरीर का, ठीक है। कितनी होती हैं शरीर में? चालीस प्रतिशत, ठीक है। और बात करें कुल मांसपेशियां कितनी होती हैं तो ये छः सौ उनतालीस होती हैं। और छः सौ उनतालीस के अंतर्गत बात करें तो इसमें चार सौ जो हैं, ये छः सौ उनतालीस में चार सौ जो हैं ये रेखित पेशी होती हैं। कौन सी? रेखित पेशी होती हैं। और शरीर के किस भाग में सर्वाधिक जो है मांसपेशियां होती हैं? तो सर्वाधिक होती हैं पीठ में। कहाँ होती हैं? पीठ में होती हैं। और कितनी होती हैं? एक सौ अस्सी होती हैं, ठीक है। रिपीट करते हैं क्वेश्चन को एक बार। मानव शरीर के कितने मानव शरीर के कितने प्रतिशत भाग में मांसपेशियां पाई जाती हैं? तो ये शरीर के 40 प्रतिशत भाग में मांसपेशियां पाई जाती हैं। और कुल मांसपेशियां कितनी होती हैं? छः सौ उनतालीस होती हैं। और छः सौ उनतालीस जो होती हैं उसमें से 400 जो होती हैं वो रेखित पेशी होती हैं। और और शरीर के किस भाग में सर्वाधिक मांसपेशियां पाई जाती हैं? तो पीठ में पाई जाती हैं। और कितनी पाई जाती हैं? 180 पाई जाती हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इसमें इसमें जो क्वेश्चन है वो आपको अच्छे लगे होंगे। और अभी तक हमारे चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अपने यार दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और आप लोगों से एक शिकायत रहती है कि आप कमेंट में हमें बताते नहीं हैं कि मतलब जो क्वेश्चन सिलेक्शन है या पढ़ाने का तरीका है वो कैसा है, किस तरीके से है। आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहता है, ठीक है। लेकिन बहुत ना के बराबर कमेंट आते हैं आप लोगों के, ठीक है। तो प्लीज़ ये देखते हैं आप, तो उसका रिस्पांस आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हमका जो है वो हमें बताइए आप, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।